दोस्तों, आज जिस प्रोडक्ट का रिव्यू मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ वो है Ayur herbals deep pore cleansing milk. ये जो आयुर का डीप क्लींजिंग मिल्क है ये ऑल स्किन टाइप्स के लिए यूज़ किया जा सकता है। आपकी स्किन टाइप जो भी हो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। Hi guys, welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तो आज की वीडियो में मैं आपके साथ एक ऐसे प्रोडक्ट का रिव्यू शेयर करने जा रही हूँ जो कि आपको एक ही यूज़ में नहीं, आपको बहुत सारे यूजेस में आ सकता है। क्या क्या काम करेगा ये आपकी स्किन पे, किस तरीके के फायदे देगा, नुकसान तो इसके बिल्कुल भी कुछ भी नहीं है। इसका एक्सपीरियंस मेरा ना दस साल से है। अगर मेरा रियल स्किन केयर रूटीन अगर आप बोलोगे तो ये जो प्रोडक्ट है ये मेरा डेली बेसिस पर कंपलसरी होता है और इसको मैं कंपलसरी अपने डेली स्किन केयर में शामिल ज़रूर करती हूँ। अगर आप face wash नहीं करके इस क्लींजिंग मिल्क से अपने फेस को क्लीन करते हो तो आपका फेस जो है टोटली क्लीन हो जाएगा। फेस वॉशेस से ज़्यादा ये आपकी स्किन को क्लीन करता है, डीपली क्लींस करता है आपकी स्किन को। अभी के लिए मैं आपको इसको अपने फेस पर क्लीन करके दिखाती हूँ। सो के उठी हूँ, आपको मेरी स्किन ऑयली और चिपचिपी नज़र आ रही है। वीडियो शुरू करने से पहले ना लिपस्टिक अप्लाई कर ली थी और लिप लाइनर अप्लाई कर लिया था। पता नहीं कहाँ कहाँ से हमें लोग देखते हैं। नींद में से उठने के बाद ना एनर्जी बहुत ज़्यादा डाउन रहती है, इसीलिए आज इस टाइम पे वीडियो शूट करते टाइम पे ना मेरे पास मेरे अंदर से एनर्जी नहीं आ पा रही है। मैं वीडियो में भी ज़्यादा एक्टिव होकर बात नहीं कर पा रही हूँ। मुझे और भी ज़्यादा नींद आ रही है, लेकिन इतनी नींद मुझे काफ़ी है। अगर मैं सोती पड़ी रहूँगी तो काम कौन करेगा बताओ। तो चलो अभी इस क्लींजिंग मिल्क से मैं आपको अपना फेस क्लीन करके दिखाती हूँ। मैं यहाँ पर एक कॉटन का टिश्यू ले रही हूँ, आप देख सकते हो। ये ये मेरे वीडियोस में आपने बहुत सारे देखे होंगे, मैं इसी को सबसे ज़्यादा यूज़ करती हूँ। को थोड़ा सा अपने हाथ में लेना है, इसको फेस पे इस तरीके से लगा लेना है। एक मोटी सी लेयर लगानी है फेस पे, कान के पीछे लगा लेंगे, नेक पे लगाऊंगी। कुछ भी महंगा नहीं है, सस्ता है और अच्छा प्रोडक्ट है। आयुर का ब्रांड है, बहुत सालों से चलता हुआ आ रहा है। इस टाइम पे क्या हुआ है ना कि बहुत सारे ब्रांड्स ना नए नए प्रोडक्ट्स, नए नए नाम के कंपनीज लॉन्च हो रही है, तो इसीलिए बहुत सारे लोग ना पीछे जो चीज़ें छोड़ दिए हैं वो उनकी अहमियत, उनकी कीमत भूल चुके हैं। तो मैं जितने भी महंगे प्रोडक्ट्स यूज़ कर लूँ, जो मैं पहले यूज़ करती थी, वो मेरे पास हमेशा होते हैं, हमेशा। मैं उनको भूलती ही नहीं हूँ, क्योंकि उनके रिज़ल्ट्स इतने अच्छे होते हैं ना कि बता नहीं सकती। अब मैं इसको इस टिश्यू से क्लीन करूँगी।
ये देखिए, अभी मैं इसी क्लींजिंग मिल्क को एज अ मॉइस्चराइज़र अपने फेस पे अप्लाई करूँगी। इस क्लींजिंग मिल्क को एज अ मॉइस्चराइज़र यूज़ करने के लिए सिर्फ और सिर्फ एक ड्रॉप ही काफ़ी होती है ऑयली स्किन वालों के लिए। घर पे लड़के लड़कियां बूढ़े बड़े सभी लोग यूज़ कर सकते हैं, सभी अपने फेस को इससे क्लीन कर सकते हैं। तो लड़कियां रात को सोने से पहले अपने पूरे हाथों पे इसको ना अच्छे से अप्लाई कर लें, पैरों पे अप्लाई कर ले, फेस पे अप्लाई कर ले, नेक बैक नेक पे और नेक पे अप्लाई कर ले। इसके बाद सो जाएं। मॉर्निंग में आप अपना face wash करोगे तो आपको ऐसा लगेगा कि आपने रात को क्लीन अप करके सोया हुआ था। करोगे ये आपकी स्किन को क्लीन करता है, साथ ही साथ क्लीन करने के बाद भी ये आपकी स्किन को मॉइस्चराइजिंग करता है और आपकी स्किन को refresh फील करवाता है और impurities को निकालता है, स्किन को soft हेल्दी बनाता है। ये जो प्रोडक्ट है ये बहुत ही अच्छे से वर्क करता है हमारे फेस पे, हाथों पे, पैरों पे, नेक पे, बैक नेक पे। आप कहीं पर भी इसको अप्लाई करो, एक बार यूज़ करके देखो, इसके बाद आपको पता चलेगा कि ये वाला जो प्रोडक्ट है ये कितना काम का है। स्किन को हेल्दी रखने के साथ साथ ये एक बेस्ट make-up remover का काम करता है और ये आपकी स्किन के पोर्स को ना डीपली क्लीन करता है। इसकी पैकिंग आप देख सकते हैं, एक ट्रांसपेरेंट प्लास्टिक के बॉटल में वाइट कलर का क्रीम इसमें आपको रिसीव होता है। इसकी जो फ्रंट साइड है वो कुछ इस तरीके की नज़र आती है और इसकी बैक साइड पे इस तरीके का कुछ लिखा हुआ मिलेगा। ये है Ayur herbals deep pore cleansing milk और इसके मेन इंग्रेडिएंट है Aloe Vera rose and cucumber. ये ऑल स्किन टाइप्स के लिए यूज़ किया जाता है और ये हमारी स्किन के पीएच बैलेंस को मेंटेन भी करता है। और इस पर लिखा हुआ है ayur deep pore cleansing milk is a natural herbal cleanser, makeup dirt and other impurities, leaving the skin feeling soft, clean and healthy. अब आते हैं इसके नीचे की साइड पे, तो आपको यहाँ पर इसका प्राइस, इसकी एक्सपायरी डेट और इसकी क्वांटिटी मिलेगी। प्राइस है इसकी फिफ्टी रुपीज़, हंड्रेड एम एल मिलता है और बाकी सारी डिटेल्स आप यहाँ पर देख सकते हैं। क्लींजिंग मिल्क का जो टेक्सचर है वो कुछ इस तरीके का है, ये ना ही गाढ़ा है ज़्यादा और ना ही ये ज़्यादा पतला है, मीडियम कंसिस्टेंसी इसकी है। आप इस क्लींजिंग मिल्क से अपने फेस को क्लीन करने के साथ साथ अपने फेस का एक छोटा सा क्लीनअप भी कर सकते हैं। थोड़ा सा क्लींजिंग मिल्क ले लेना है जितना आपके फेस और नेक के लिए। इसके बाद इसमें आपको ऐड करना है चावल का आटा। आज जब भी आपको अपने फेस का क्लीनअप करना है तब आप इस चावल के आटे को इस क्लींजिंग मिल्क में मिक्स करके अपने फेस पे अप्लाई करके मसाज कर लेना है। फेस पे लगा लेना है और स्क्रब कर लेना है। ये देखिए, ये आपको बारीक बारीक चावल के जो ग्रैन्यूल्स हैं वो नज़र आ रहे हैं। कुछ नहीं करना है आपको, हल्के हाथों से इसका मसाज ले लेना है।
जैसे हम नॉर्मली स्क्रब करते हैं, चाहे वो मार्केट वाला हो चाहे वो घर का बनाया हुआ स्क्रब हो, वैसे ही आपको स्क्रब कर लेना है। वैसे ही स्टेप्स में आपको स्क्रबिंग कर लेना है। स्क्रब के वीडियोस आपने मेरे चैनल पर बहुत सारे देखे हैं, तो इसीलिए मैं आपको एक छोटी सी टिप दे रही हूँ इस वीडियो में स्क्रबिंग करने की। स्क्रब को करते टाइम पे हाथों को गीला करते जाना है और अपने फेस पे इस तरीके से मसाज करते जाना है। इस क्लेंजिंग मिल्क से आप अपना स्क्रब भी कर सकते हैं। आपको क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ फेस पे ही नहीं, नेक पे, बैक नेक पे, अपने हाथों पे, कोनियों तक अगर आप इसका स्क्रब लेंगे तो आपके जो हाथों का जो मैल है, जो टैन है, वो रिमूव हो जाता है, स्किन ग्लो करती है और सारे के सारे पोर्स क्लीन हो जाते हैं, वाइट हेड्स रिमूव हो जाते हैं, ब्लैक हेड्स रिमूव हो जाते हैं। जिस तरीके से आप स्क्रबिंग करते हो उसी तरीके से आपको ये स्टेप्स फॉलो करने हैं। तरीके से आप स्क्रब करके टिश्यू की हेल्प से अपने फेस को क्लीन कर लें। और इस स्क्रब से आपको इतने अच्छे रिजल्ट्स मिलने वाले हैं और इतनी जल्दी में आप 10 मिनट से ज़्यादा मसाज करना भी मत, ठीक है। 10 मिनट में ही, 10 मिनट के मसाज में ही आपको इतने बेहतर रिजल्ट मिलने वाले हैं कि मैं आपको क्या ही बोलूं। ये देखो आप, इस तरीके से ये हमारे फेस को क्लीन करता है। तो चलो मैं अपना चेहरा धो के आपसे मिलती हूँ। अभी मेरा स्क्रबिंग स्टेप कंप्लीट हो चुका है, सो फाइनल रिजल्ट आपके सामने ही है। आप इसको बहुत सारे तरीके से यूज़ कर सकते हैं, make-up remover के लिए यूज़ कर सकते हैं, एज अ मॉइस्चराइज़र आप इसको यूज़ कर सकते हैं और ये आपके टैन को भी रिमूव करने में हेल्प करता है। तो आप इसको as a tan remove cream या फिर पिगमेंटेशन हो, दाग धब्बे हो, उसको भी ये धीरे धीरे करके ख़त्म करता है। और स्क्रबिंग तो ये बहुत ही मज़े का आपके फेस पे करने वाला है। सो एक बार अगर आपके पास ये वाला Ayur herbal deep cleansing milk है तो आप एक बार ये ट्रिक ज़रूर आजमाइएगा, आपको बहुत सारा फ़ायदा मिलने वाला है। जाने से पहले, हाँ जाने से पहले मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। अब दीजिए इजाज़त, see you soon, bye bye.